Hello दोस्तों, आप सभी को चिली तड़का में स्वागत है। आज हम बनाएंगे chilli chicken. इसे आसानी से हम घर पर बना सकते हैं, जब चाहे तब बना सकते हैं। इसे बनाने में ज़्यादा मेहनत करना नहीं पड़ेगा। अब शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने लिया है पाँच सौ ग्राम चिकन, पहले से धोकर साफ कर लिया था। अब इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालते हैं। एक छोटी चम्मच चिल्ली पाउडर, एक छोटी चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर, एक चम्मच तेल, एक बड़ी चम्मच अदरक लहसुन पेस्ट और एक छोटी चम्मच सोया सॉस। इन सभी को अच्छे से मिला लेते हैं चिकन के साथ। अब इसमें दो बड़ी चम्मच मैदा और एक बड़ी चम्मच कॉर्नफ्लोर डालते हैं। मैदा और कॉर्नफ्लोर को अच्छे से मिला लेंगे चिकन के साथ। अब इसमें एक अंडे को फोड़कर डालते हैं। अंडे को भी मिला लेंगे। अब हो गया है। चिकन को आधा घंटे के लिए रेस्ट करने देते हैं। अब ग्रेवी के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक मीडियम साइज़ का प्याज, half capsicum yellow, half capsicum green, दो तीन हरी मिर्च, एक इंच अदरक चॉप्ड अदरक, दस से बारह चॉप्ड गार्लिक। अब एक बाउल में एक बड़ी चम्मच विनेगर, दो बड़ी चम्मच टमाटो सॉस, दो छोटी चम्मच डार्क सोया सॉस, एक बड़ी चम्मच चिली सॉस। इन सभी को मिला के साइड में रख देते हैं। इसे ही तैयार करके रखने से हमें ग्रेवी बनाने के वक्त आसान होगा। अब एक दूसरे बाउल में दो छोटी चम्मच कॉर्नफ्लोर को पानी के साथ मिला के रख देते हैं। आप चाहे तो सॉस और कॉर्नफ्लोर को एक साथ मिला के रख सकते हैं एक ही बाउल में। अब हो गया है। अब चलते हैं चिकन को फ्राई करने। चिकन को फ्राई करने के लिए एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे।
तेल गरम हो गया है। अब चिकन को डालेंगे एक एक करके, नहीं तो एक दूसरे से चिपक जाएगा। लो टू मीडियम फ्लेम में चिकन को फ्राई करेंगे, नहीं तो अंदर से कच्चा रह जाएगा। चिकन फ्राई होने में आठ से दस मिनट लगेगा, थोड़ा सा टाइम लगेगा चिकन को फ्राई होने में। अब हो गया है, इसको निकाल लेते हैं, एक प्लेट के ऊपर निकाल लेते हैं। दूसरे चिकन को डाल देंगे, सेम प्रोसेस में फ्राई कर लेंगे। अब हो गया है।
अब इस तेल को साइड में रख देंगे और ग्रेवी के लिए एक पैन गरम करेंगे। फ्लेम को हाई रखेंगे। अब इसमें दो बड़ी चम्मच तेल डालेंगे ग्रेवी के लिए। तेल गरम होने के बाद डालेंगे कटी हुई लहसुन, अदरक और हरी मिर्च को। इन सभी को डाल के आधा मिनट के लिए हाई फ्लेम में फ्राई करेंगे। अब इसमें कटी हुई प्याज को डालेंगे।
प्याज को भी ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट होने तक फ्राई करेंगे।
कैप्सिकम को डाल के आधा मिनट के लिए फ्राई करेंगे हाई फ्लेम में। अब इसमें जो सॉस मिक्स किए थे डाल देते हैं यहाँ पे। सॉस को एक मिनट के लिए थोड़ा सा भून लेते हैं। इसमें एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे कलर के लिए। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालते हैं। पानी डाले या नहीं तो कॉर्नफ्लोर के साथ मिला के भी डाल सकते हैं। अब जो कॉर्नफ्लोर का घोल बनाए थे उसको डाल देते हैं।
अब इसको दो से तीन मिनट के लिए पकाएंगे।
अब हो गया है। इसमें आधे छोटी चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर और स्वाद के हिसाब से नमक डालते हैं। नमक को चेक करके डालेंगे क्योंकि सॉस में भी नमक है। अब सॉस रेडी हो गया। इसमें डालेंगे फ्राई की हुई chicken को। chicken को अच्छे से सॉस के साथ मिलाएंगे। अब रेडी हो गया हमारा chilli chicken. अब इसमें थोड़ा सा तेल और स्प्रिंग ऑनियन डाल के सर्व करेंगे। अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और Subscribe करना ना भूलें। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। धन्यवाद।